जय Hind. Objective Lucent chapter number four आज चलेगा, जो कि तीन चैप्टर पहले ही डाल चुका हूँ। देखिए दोस्तों, चैनल शुरू करने से पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जितने भी अपडेट्स हो आप तक पहुँच जाए। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, समस्थानिक होते हैं किसी एक ही तत्व के परमाणु जिनका क्या होता है? तो फर्स्ट का जो आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, परमाणु भार भिन्न किंतु परमाणु क्रमांक समान होते हैं। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए, किसी तत्व के समस्थानिकों के बीच अंतर जिनकी भिन्न अलग संख्या की उपस्थिति के कारण होती है, किनकी होती है? तो दूसरा का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, न्यूट्रॉन की। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, किसी परमाणु नाभिक का Isotope वह नाभिक है जिसमें क्या होता है? तो तीसरा का जो आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ये बी, प्रोटॉनों की संख्या वही होती है परंतु न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न होती है। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, किसी तत्व में दो समस्थानिक किन गुणों में भिन्न होती है? किन गुणों में भिन्न होती है? तो चौथा का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, न्यूट्रॉन संख्या व द्रव्यमान संख्या में भिन्न होती है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, हाइड्रोजन के समस्थानिकों की संख्या कितनी है? तो हाइड्रोजन के समस्थानों की संख्या कितनी है? फाइव का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी थ्री है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, निम्नलिखित में से कौन हाइड्रोजन का समस्थानिक नहीं है? तो कौन हाइड्रोजन का समस्थानिक नहीं है? तो छठा का जो आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, इट्रियम जो है हाइड्रोजन का समस्थानिक नहीं है। क्वेश्चन नंबर सात देखिए, हाइड्रोजन के रेडियो सक्रिय समस्थानिक को कहते हैं, रेडियो सक्रिय समस्थानिक को क्या कहते हैं? तो सातवां का जो आंसर हो जाएगा option number D, tritium. Question number आठ देखिए, एट ओ के पावर सोलह कॉमा एट ओ के पावर सत्रह तथा एट ओ के पावर अठारह की क्या होते हैं? क्या होते हैं? तो एट का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, समस्थानिक है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, सत्रह सी एल के पावर पैंतीस तथा सत्रह सी एल के पावर सैंतीस क्या है? तो क्या है? तो नाइन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, संभारिक है। ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, सर्वाधिक संख्या में समस्थानिक किसके पाए जाते हैं? किसके पाए जाते हैं? तो टेन का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पोलोनियम में सबसे ज़्यादा समस्थानिक पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए, पोलोनियम के सम समस्थानिकों की संख्या है, पोलोनियम के समस्थानिकों की संख्या कितनी है? तो ग्यारह का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सत्ताईस है। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, चट्टानों की आयु ज्ञात करने के लिए रेडियो एक्टिव आयु अंकन में किस समस्थानिक का उपयोग किया जाता है? किसका उपयोग किया जाता है? ट्वेल्व का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यूरेनियम का। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, परिसंचरण तंत्र में रक्त के थक्के की स्थिति का पता लगाने के लिए किस समस्थानिक का प्रयोग किया जाता है? किसका प्रयोग किया जाता है? तेरह का जो आंसर हो जाएगा option number A, N A twenty four का। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, कोबाल्ट सिक्सटी आमतौर पर विकिरण चिकित्सक यथा कैंसर जैसे रोग में प्रयुक्त होता है क्योंकि यह उत्सर्जित करता है। क्या उत्सर्जित करता है? तो चौदह का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गामा किरणें। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, रक्त कैंसर ल्यूकेमिया को नियंत्रित करने के लिए उपयोग किया जाने वाला रेडियो Isotope कौन सा है? तो कौन सा है? तो पंद्रह का जो आंसर हो जाएगा दोस्तों option number B, cobalt sixty. Question number सोलह देखिए, मिलान करना है तो इसका मिलान का जो आंसर है जो ऊपर में दिया हुआ है, लेकिन हम बता देते हैं इसका। क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, मिलान चिन्ह है, रेडियो समस्थानिक और निदानात्मक उपयोग। तो इसका हम आंसर बता देते हैं दोस्तों। तो इसका जो आर्सेनिक सेवेंटी फोर का जो हो जाएगा ट्यूमर, कोबाल्ट सिक्सटी का हो जाएगा for cancer, iodine one thirty one का हो जाएगा थायराइड ग्रंथि की सक्रियता, और सोडियम ट्वेंटी फोर का हो जाएगा ये रक्त व्यतिक्रम। ठीक है, तो इसका ऑप्शन हम देख लेते हैं। ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों option number C three four one two. तो नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह, वैसे नाभिक जिसमें न्यूट्रॉनों की संख्या समान परंतु प्रोटॉन की संख्या भिन्न हो कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं? सत्रह का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, समन्यूट्रॉनिक कहलाते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए, आइसोटोन होते हैं, आइसोटोन क्या होते हैं? तो अठारह का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, समान संख्या में न्यूट्रॉन होते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए, सम न्यूट्रॉनिक होते हैं जिनमें जिनमें क्या होते हैं? तो उन्नीस का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, परमाणु क्रमांक तथा परमाणु भार भिन्न किंतु न्यूट्रॉन की संख्या समान होते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिए, छत्तीस के आर के पावर छियासी तथा सैंतीस आर बी के पावर सतासी क्या कहलाते हैं? तो क्या कहलाते हैं? तो बीस का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, समन्यूट्रॉनिक कहलाते हैं।
क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखिए, निम्नलिखित में से समन्यूट्रॉनिक समूह है, कौन सा समन्यूट्रॉनिक समूह है? तो इक्कीस का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सी के पावर चौदह, सेवन एन के पावर पंद्रह और आठ ओ के पावर सोलह। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बाईस देखिए, थ्री एल आई के पावर सेवन तथा फोर बी के पावर एट है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बाईस का जो आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, आइसोटोन है, ये आइसोटोन का समीकरण है। क्वेश्चन नंबर तेईस देखिए, पी पंद्रह पी के पावर इकतीस तथा चौदह एस आई के पावर तीस क्या है? तो क्या है ये? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, समन्यूट्रॉनिक है। समन्यूट्रॉनिक देख के समझ ही जाते हैं, देखिए यहाँ पंद्रह इकतीस चौदह तीस। क्वेश्चन नंबर चौबीस देखिए, वे आयन जिसमें इलेक्ट्रॉनिक की संख्या समान होती है कहलाते हैं। इलेक्ट्रॉनिक की संख्या जब समान होगा तो क्या कहलाएंगे? चौबीस का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सम इलेक्ट्रॉनिक कहलाते हैं। क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखिए, ए एल के पावर थ्री प्लस किसके साथ सम इलेक्ट्रॉनिक है? किसके साथ सम इलेक्ट्रॉनिक है? तो पच्चीस का जो आंसर हो जाएगा दोस्तों option number D, F minus. Question number छब्बीस देख लेते हैं, twenty N E twenty three N A plus ten F minus और twenty four M G two के टू प्लस के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा एक सही है? कौन सा एक सही है? छब्बीस का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह एक दूसरे के सम इलेक्ट्रॉनिक है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखिए, अट्ठारह ए आर के पावर फोर्टी कॉमा उन्नीस ए के के पावर फोर्टी तथा ट्वेंटी के सी ए के पावर फोर्टी है, क्या है? तो सत्ताईस का जो आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, समभारिक है। ये समीकरण किसका है? समभारिक है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखिए, निम्नलिखित में से किसके उत्सर्जन में समभारिक उत्पन्न होते हैं? किसके उत्सर्जन में होते हैं? तो अट्ठाईस का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बीटा किरण में। क्वेश्चन नंबर उनतीस देखिए, लास्ट है चैप्टर का, निम्नलिखित युग्मों में से कौन से या से सही सुमेलन है? कौन सा सही सुमेलन है? तो उनतीस का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, केवल एक है, समस्थानिक समान परमाणु संख्या किंतु भिन्न परमाणु संवहित वाले परमाणु। Thank you दोस्तों, thank you for watching. Subscribe करना नहीं भूलिएगा, नेक्स्ट चैप्टर आ जाएगा, तब तक के लिए जय हिंद। <clears throat>